जियासत के गल्यारों में मंच सच चुके हैं नेताओं के जुमले शुरू हो गए हैं बस इंतिजार इस बात का है किसी भी कीमत पर सत्ता हासल की जाए और अपने वादों से जनता को लुभाये जाए तो फिर हम हाजिर हैं सियासत की इसी उठाब पटक को लेकर अपने खास प्रोग्राम सियासत में नमस्कार मैं हो राशिताली और आप देख रहें SPI 9 News स्वागत है आपका बेरदी खास प्रोग्राम सियासत में मेरे साथ मौझूद है मेरे सयोगी काशिफ अली और हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश में निकाय चुनाव में पहले चरण में वोटिंग को लेकर जहांपे EVM का मुद्दा सबसे गरमाया हुआ है आपको बता दे कि बीते दिन जहां यूपी नगर उत्तर प्रदेश में निकाय चुनाव के पहले चरण के लिए वोटिंग हुई जिसमें सबसे जादा जो मुद्दा गरमाया सबसे जादा जो मुद्दा उठा अकामा हुआ कई जगा बबाल कटा तो सिर्फ EVM में गड़बडी को लेकर काशिफ एक जगा नहीं कई जगा बात सुनने में आई कि EVM मशीन खराब है लोग वोट डाल रहे हैं तो वोट किसी एक पार्टी वो भी BJP को लोग सपा को वोट डाल रहे हैं तो BJP को वोट गया कमल का फूल के निशान पर लाइट जली ये मामला आगरा में सामने आया है कानपूर में सामने आया है मेरट में सामने आया है कितने मामले और फिर मशीनों को बदला गया फिर दुबारा वोटिंग हुई क्या ये चुनाव कराने का सही तरीका है बिल्कुल राशिजी जिस तरीके से मामले सामने आए हैं मेरट, कानपुर और आगरा में जिस तरीके से EVM में मशीनों में गड़बड़ी सामने आई है ये एक बहुत ही गंबीर मामला है कि कौन सी साज़िश का मैं इसको साफ साफ तोर पर कहूंगा कि ये कौन सी साज़िश का नतीज़ा है कौन सी साज़िश रची जा रही है इसके पीछे आगर EVM में जर्रासी भी गड़बड हो रही है और खासकर कि जो आपने बात कही बहुत अच्छी बात कही कि वोट अगर एवियम मशीन में गरबर है तो वोट एकी पार्टी को क्यों जा रहा है बिल्कुल ये सवाल गरमाय हुआ है आपको बता दे कि कई नेताओं इस पर सवाल खड़े किये हैं अगर एवियम मशीन में खर पर कमरेस्ट पर डालते हैं तो उनकी शिकायत हुती वोट किसी और कार्टी को दे रहे हैं और बटन जो है वो कमल के पूल का जल रहा है यह कि कहते हैं मशीन धिक्कत है तो फिर एक ही बटन क्यों औरों के लिए कि दिक्कत नहीं और भी पुर ऐभा मशीन खराब हो आ तो क fees केवल और केवल बीजेपी काई Btoल की जलता है बिल्कुल जायज बात है, जिस तरीके की गड़ बढ़ सामने आ रही है कि कीज़ाओ रहा है, वोट सिर्फ पार्टिक्ट क की जा रहा है, अगर वोट ऑग जा रहा है ये बाद बहुत गंभीर है सवालों के घेरे में आखिर इस पे चुनाव-ा-यों क्यों चु्पिसादे ही हैं सरकार केंद सरकार , zaaf l Pinker , राज सरकार क्यों चुपिसादे ही हैं कि यहां मामना राशित जी समीधाने से जुड़ा हुआ है यहां मामला देश के लोगतंदर से जड़ा हुआ है एक लोगतंदर की आज़ादी लोगतंदर पर कही ना कहीं यह एक बहुत बढ़ा है बिलकुल जब लोगों को वोट देने की आज़ादी है लेकिन वोट जो जिसे चुन रहे हैं उसका तो दीगार चिन ही रहा है तो फिर आजादिक किस बात को भी बात करते हैं सबसे पहले मेरट की जहां लोगों ने इसका जीता जागता सबूत दिया है आपको बता दे कि लोगों ने मेरट में इस बात का वीडियो वाइरल क्या है कि वोट किसी और को दे रहे हैं और कमल के फूल पर लाइट जल रही है और आप इस सबूत को सोशल मीडिया पर भी देख सकते हैं आपको बता दे कि हंगामे के बाद जब लोगों ने सबूत दिये तो मीडिया आई पुलिस आई लोगों की शिकायत पर पुलिस ने कहा कि मशीनों की मशीन जो है चेक करी जाएंगी चुनाव अधिकारियों से भी साथवाल जवाब किये गए मौधे मौके पर कई अधिकारी भी आए जिन्होंने कहा कि मशीन को सील कर देंगे और उसके बाद दुबारा जो दिशा निर्देश होंगे उसके आगे क कावाई की जाएगी दूसरी मशीने बदलने की बात कहीं और महीं बात करें फिर कैबिनेट मंतरी सत्यदेव पचौरी की जब उन से इस बारे में पूछा गया तो काशिव जी वह यह कहते हैं कि विपक्ष की पार्टियां हार से निराश हैं सभी पार्टियों के आरोप बि निकाय चुना हो रहे हैं और आप ऐसा बात नहीं है कि युक्तर प्रदेश के अगर आप बात करेंगे तो वहां समाजवादी पार्टी का अपना एक अलग मकाम है अलग मजबूती है बाखी कॉंग्रेस पार्टी को चलिए हम नहीं मान सकते हैं बहुजन समाज को नहीं मान इसके बावजद अगर वीजेपी ऐ बात कह रही है कि नहीं वह डर रहे हैं तो दर तो किसी बात का है एंड़किल सफाहदा डर तो जब होगा रही वीधियाप को अगृजू को तो बहुत करें कानपूर की नहीं कई वार्ट में हंगाम अ हुआ है आपको बता दें कई वाट में मशीने खराब पाई गई गड़बड़ी पाई गई जिसका वीडियो भी वाइरल हो रहा है धडले से इस बात को लेकर लोगों ने आरोप लगाया है महां के लोगों का कहना है कि वोट किसी को भी डालें यहां भी वही मसला की वोट किस है रहे हैं कि एक नहीं कई वाडों में यह गड़बड़ी पाई गई गई और लोग यही कह रहे हैं कि यही बीजेपी के रन नीती रही है और इसी तरह से बीजेपी विधान सभा चुनाव में भी जीत हासिल की है बिलकुल देखी जिस तरीके से राशिद जी बाद देखिये राशिद में यह लोग तंतर की कमजोर क्या रहा है अगर अगर सच में इसके पीछे कोई साज़िश है तो यह लोग तंतर को कमजोर क्या है आपको बता दे कि इस पर कॉंग्रेस और केजरिवाल ने आपकी पार्टी से अध्यक्ष जो है केजरिवाल दिली के सीम उन्होंने भी सवाल जवाब किया है उनका कहना है कि वोटिंग मशीन की जगा बैलट पेपर से चुनाम हो क्योंकि देखा जाता है केजरिवाल ने कहा है कि मशीन खराब होती है तो सिर्फ बीजेपी के ही लिए उनका कहना है कि आखिर अगर मशीन में गड़ बड़ी है तो वोट किसी को भी डाले किसी अन्यको जाए लेकिन ये मामला कहीं जादा सामने आया है कि वोट किसी को भी डाल रहे है और केवल और केवल वोट बीजेप रही जिसके बाद मशीनों में गड़ पड़ी पाई गई हंगामा हुआ पुलिस ने शांत करने के लिए लाटी चार्ज गया जिसके बाद नेताओं के बयान सामने आते हैं नेता कहते हैं कि मशीन खराब होती है तो केवल बीजेपी के लिए क्यों मतलब इसका सीधा साथ हुआ है तो महीं कॉंग्रेस के नेता जो दिगविजय सिंग्या उन्होंने साफ कहा है कि मुझे एवी एम पर भरोसा नहीं है जब पूरे देश यानि देश से बाहर भी बैलट पेपर पर चुनाव होते हैं तो फिर हमारे भारत में क्यों नहीं बिलकुल सही बात है जैसे कॉंग्रेस के दिगविजय सिंग ने भी साफ साफ तौर पर ये कहा है कि उन्हें एवी एम पर भरोसा नहीं है और जिस तरीके से आज का बयान अगर मैं आपको बताऊं कि महराश नम्रमार सेना के पिरमुक राष्ट ठाक जी ने भी एक है कि एवी एम जिसको चाहेगी उस उठाने की कोशिश कर रही है तो एक ही जगा नहीं कई जगा आए हैं क्या काशिफ इसके साथ ये सवाल उठता है कि गड़बडी जो है वो खुलकर सामने आने लगी है पहले इतनी आवाज नहीं उठीती लेकिन अब जोरो शोरो से उठने लगी है पुलिस तक शिकायत जा जा सकता है कि विदान सबा चुनाव में भी ऐसी ही मशिनों में गड़बडी पाके बीजेपी की सरकार सब्ता में आई देखे बिलकुल देखे ये आरोप तो देखे अगर हम बात करें मैं बार बार इस चैनल में बात दोरा रहा हूं कि मायावती ने बहुत जोर सोर से इसक इसके वोरे तोर पर चुनाव आयो को संग्यान लेना चाहिए चुनाव आयो को कदम उठाना चाहिए कि जल से जल इसका अनावरन किया जाए इसका हल निकाला जाए अधरवाइस हालात ऐसे हो जाएंगे कि फिर लोगों का आम जनता है उसका भरोसा बिलकुल उठ जाएगा जिसमें साले तीन हजार मशीने खराब निकल निकल रही हैं तो कहीं ना कहीं राशिद जी जो तस्वीर आ रही है निकलकर वो एक बड़ी साज़िश की अलामत है जब इतने सारे मामले उठते हैं और एक जगा से नहीं कई जगा से मामले सामने आता हैं लेकिन मामला केवाल एक होता है और जगा अलग होती है तो इसका सीधा सीधा रूप यही होता है सीधा सीधा मतलब यही होता है कि कोई तो साज़िश है इसके पीछे कुछ तो चल रह बहराल अब देखना यह होगा कि आने वाले अगले चुनावों में भी क्या वोट मशीने खराब निकलती हैं फिर लोगों के भी छंगामा होता है फिर लोग शिकायत करते हैं फिर पुरिस लाटी चार्ज करती है यह देखना भी बाकी है और देखने के लिए बने रही है हमार आखास प्रोग्राम से आज अपने दीजिये इजाज़त